दोस्तों हमारी दुनिया में कई सभ्यताएं आई और लुप्त हो गई धर्ती की शुरुवात से जैसे जैसे समय आगे बढ़ता गया इनसान विक्सित होता गया हमारी आम धार्णना तो यही है लेकिन ये बात सच नहीं है हमसे पहले भी एक से बढ़कर एक उननत और विक्सित सभ्यताओं का अस्तित्व था जैसे दुआरिका श्री कृष्ण की इस नगरी की खोज पानी के अंदर वो चुकी है जो किसी कारणवश पानी में डूब गई थी ऐसा ही एक भव्य शहर था अटलांटिस इस एपिसोड में हम अटलांटिस के बारे में जानने की कोशिश करेंगे और ऐसे व्यक्ति के बारे में जानेंगे जो अटलांटिस में रह चुका है इसलिए एपिसोड को अंत तक जरूर देखिएगा पानी हमारी धरती का सबसे बड़ा हिस्सा है जहां खोए हुए शहर, लुप्त खजाने, रहस्मई जहाज और चमतकारी जीव जंतूओं के अंसल्जे रहस मौजूद है इन रहस्यों में सबसे पहला नमबर आता है अटलांटिस शहर का आज से 2300 वर्ष पहले एक मशूर ग्रीक फिलासफर प्लाटो ने अटलांटिस के बारे में लिखा था प्लाटो के अनुसार ये शहर आज से 11300 वर्ष पहले मौजूद था और एक दिन के अंदर पानी में समा गया था ये शहर बेहद उन्नत और विक्सित था कहा जाता है ये इतना खूबसूरत था जैसे धर्टी पर स्वर्ग उतराया हो यहां आधे इंसान और आधे देवी देवता रहा करते थे ये शहर दरसल एक दूइप था जो चारों तरफ से पानी से गहरा हुआ था यहां के लोग आत्म निर्भर थे जो यहीं खेती करते थे और एक से बढ़कर एक खूबसूरत इमारतों का निर्मान भी करते थे यहां इमारतें काले और लाल पत्थर से बनाई जाती थी साथ ही ये लोग सभी मैटल्स के बारे में जानकारी रखते थे और उनका इस्तिमाल भी करते थे माना जाता है यहां के लोग लेरियन तारा मंडल से पचास हजार साल पहले आये थे और वो इस ग्रह के नहीं थे वो आज के इनसानों से कई ज्यादा लंबे गोरे और खुबसूरत थे जिनके पास कुछ चमतकारी शक्तियां भी थी वो मौसम और ज्वाला मुखियों को नियंतरित कर सकते थे और उनकी ओसत उम्र आट सो साल होती थी उनके पास एक ऐसा यंतरि भी था जिसके जरीए वो टाइम और स्पेस से पूर्जा प्राप्त करते थे मानिताओं के अनुसार इस भव शहर का निर्मान पोसाइडन ने किया था जो ग्रीक माइथालोजी में समुद्र के देवता माने जाते हैं पोसाइडन एक बार सबसे बड़े द्वीप की खोज में थे तब ही उन्हें एक द्वीप मिला जहां बेहत खुबसूरत लोग रहते थे वहाँ एक खुबसूरत महिला भी रहती थी जिसका नाम क्लीटो था पोसाइडन को उस महिला से प्यार हो गया और उन्होंने उस बंजर डीप में एक भवी शहर का निर्माण कर दिया ये शहर क्लीटो के लिए बनाया गया था और उसका नाम अटलांटिस रखा गया इसके बाद पोसाइडन को क्लीटो पर शक होने लगा और उसे दुनिया से दूर रखने के लिए कॉसाइडन ने क्लीटो को एक पहाड पर कैद कर दिया था जिसका नाम दहेल आफ क्लीटो पड़ा विग्यानिकों के सामने सबसे बड़ा सवाल आज यही है कि इस शहर की लोकेशन कहा हो सकती है लेख के अनुसार ये शहर एक बड़े भूकम्प या सुनामी की वज़े से समंदर में समा गया था प्लैटो के अनुसार ये शहर एट्लांटिक ओशियन की गहराईयों में होना चाहिए तो कुछ एक्सपर्ट की राय है कि ये शहर स्पेन के पास मौजूद हो सकता है दोस्तो एडगर केसी एक मशूर साइकिक थे जो भूत काल और भविश्च में होने वाली घटनाओं को प्रतियक चुरूप से देख सकते थे उन्होंने लगबग 15,000 भविश्चमानिया ऐसी की हैं जो सच साबित हुई एडगर केसी ने एटलांटिस के बारे में भी वंडन किया है केसी ने लिखा कि एटलांटिस एक बेहद उन्नत सिविलाइजिशन थी जो गल्फ अफ मेक्सिको से लेकर गिबराल्टल तक फैली हुई थी एडगर के अनुसार बिमीनी दर असल एटलांटिस के पहाड़ों में से एक है एडगर ने बताया कि आज से 12,000 वर्ष पहले समुद्र का लेवल आज से 300 फिट नीचे था और बहुत सारा भू भाग जो आज पानी के नीचे है दर असल विशाल आइलेंट्स थे एडगर के अनुसार टेक्नॉलिजी का दुर उपयोग करने की वज़े से एटलांटिस का शहर तबाह हुए था एडगर के अनुसार उन्हें पता था कि एटलांटिस तबाह होने वाला है और इसी वज़े से उन्होंने एटलांटिस से संबंदिद रिकॉर्ड्स इजिप्ट, विमीनी और युकार्टन में छुपाय थे एडगर का कहना है कि एटलांटिस की खोज बहामाज में होगी दोस्तों मैटियास दी स्टीफएनो नाम के एक वेक्ती अरजेंटीना में रहते हैं जिनका दावा है कि वो एटलांटिस शहर में रह चुके हैं और उनका अगला जन अरजेंटीना में हुआ है जब वो तीन वर्ष के थे तब से ही उन्हें अपने पिछले जन्मों की जलकियां दिखाई देने ले लगी थी और जब वो बारा वर्ष के हुए तब उन्हें पूरी तरह से अपनी अटलांटिस में बिटाई जिन्दगी याद आ चुकी थी वो इन यादों को ड्रॉइंग के जरीए प्रदर्शित करते थे और अपनी माँ को दिखाया करते थे उनका कहना है कि आज से 12,000 साल पहले वो इजिप्ट में एटलांटिस की एक कॉलनी में रहते थे उन्होंने ये भी बताया कि आटलांटिस को दूसरी दुनिया से आए लोगों ने 30,000 साल पहले बनाया था आटलांटिस की पहली कॉलनी एटलांटिक ओशियन से मेडिटेरियन समुद्र तक फैली हुई थी उस समय बारा ऐसे परिवार थे जो पूरी दुनिया पर राच करते थे उस काल में महिलाय राच किया करती थी और उस समय का पूरा ग्यान पानी बर्फ और किस्टल में रिकॉर्ड किया गया मेटियास का कहना है कि एटलांटिस को हमारी गैलेक्सी का रिकॉर्ड रखने के लिए बनाया गया था वो आज भी लोगों को वो चीजें सिखा रहे हैं जिने उन्होंने एटलांटिक में अपने जन्ब के दोरान सीखा था दोस्तो इस गुत्थी को आज तक नहीं सुल्जाया जा सका है कि क्या सचमुच एटलांटिस का शहर था कुछ एक्सपर्ट्स इसके अस्तित्व को पूरी तरह मानते हैं तो कुछ इसे एक कहानी समझते हैं लेकिन ऐसे शहर दुनिया में जरूर रहे हैं जो अद्बुत और अकल्पनिय थे उधारन के तोर पर दे लॉस्ट सिटी ओफ जी ग्यान गंच और द्वारिका आप एटलांटिस के अस्तित्व के बारे में क्या सूचते हैं कॉमेंट में जरूर लिखिए आपको ये एपिसोट कैसा लगा हमें जरूर बताएं और चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें हम जल्द आप से एक नए एपिसोट के साथ मिलेंगे धन्यवाद